अमरनाथ यात्रियों पर आतंकवादियों के हमले से पूरा देश, दुख और गुस्से में है सोवार रात आतंकवादियों ने बेहदी शर्मनाख हरकत करते वे बाबा बर्फानी के दर्शन कर लोट रहे यात्रियों पर ताबर तोड गोलियां बरसाई इस हमले में साथ यात्रियों की मौत हो गई वहीं 32 यात्री घायल है प्रधान मंत्री मोदी ने आतंकवादियों के इस कायराना हरकत की कड़ी निंदा की है मोदी ने ट्वीट कर मारे गए लोगों के प्रती समवेदना जताते वे कहा की भारत ऐसे कायराना हमलों के आगे नहीं चुकेगा उन्होंने जम्मु कश्मीर के राजपाल एन एन बोहरा और मुख्यमंत्री महपूपा मुफ्ती से फोन पर बात की और सभी तरह के सहयोग और सहायता का वदा किया बता दिंकी सरकार की तरफ से अमरनाथ यात्रा के लिए चप्पे चप्पे पर सुरक्षा का दावा किया गया था सेना अर्ध सैनिक बल और पुलिस के 40,000 से जादा जवान सुरक्षा के लिए तैनाथ किये गए थे इसके बावजूद आतंकवादी यात्रियों को नुशान बनाने में काम्याब रहे हाला कि देश इस का एराना हमले से नहीं डरा और यात्रा मंगलवार को भी जारी है न्यूज एक्सप्रिस के रिपोर्ट